दोस्तों, क्या आप भी परेशान हैं अपनी दाद खाज खुजली से? चाहे गर्मियों का मौसम हो या फिर बारिश का मौसम हो, नमी की वजह से हमारी स्किन में, शरीर में कहीं पर भी दाद खाज हो सकती है। जब दाद खाज हो जाती है दोस्तों तो इसमें खुजली भयंकर होती है, ठीक है ना। ये गोल गोल रिंग टाइप से हो जाता है और इसमें छोटे छोटे से दाने होते हैं, बिल्कुल रवा जैसे। ये आप देख सकते हैं, जैसे पिक्चर में आप वीडियो में देख सकते हैं। तो इस टाइप के दाने पड़ जाते हैं और रिंग टाइप का बन जाता है। तो अगर आपके दाद खाज खुजली को जड़ से ख़त्म करना चाहते हैं घरेलू नुस्खे से, तो इस नुस्खे का प्रयोग करिए। दो से तीन बार इस्तेमाल करोगे, आपकी कितनी भी पुरानी दाद खाज खुजली हो तो ये आपकी सही हो जाएगी। तो इसके लिए आपको करना क्या है, आपको लेना है ये लिक्विड। ये कौन सा लिक्विड है? Apple cider vinegar. Apple cider vinegar आपके फंगल इन्फेक्शन को जड़ से ख़त्म करेगा। जो बैक्टीरिया होते हैं, यानी कि जो दाद खाज में बैक्टीरिया होते हैं, वो और ज़्यादा फैलाते हैं। तो इसलिए आप इस एप्पल साइडर विनेगर का इस्तेमाल करिए और इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। ये इसमें क्या होता है, इसमें भरपूर मात्रा में साइट्रिक एसिड, साइट्रिक एसिड होता है जो कि आपके दाद खाज खुजली के बैक्टीरिया को ये जड़ से ख़त्म करता है। ये एप्पल साइडर विनेगर बहुत ही ज़्यादा काम का है। दोस्तों, आप आए हैं beauty tips Namrata चैनल पर और इसको सब्सक्राइब करना और साथ ही साथ इस वीडियो को लाइक करना, दोस्तों में शेयर कर देना। अगली आपको किस टॉपिक पर वीडियो चाहिए तो मुझे कमेंट करके कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। तो आपको करना क्या है, एक कटोरी में आप दो छोटा चम्मच ले लीजिए ये एप्पल साइडर विनेगर, ठीक है ना। और अब इस एप्पल साइडर विनेगर में क्या करना है, आपको मिलाना है बराबर मात्रा में पानी। एक बार इसको करके ज़रूर देखना, आपकी कैसी भी दाद खाज हो और कितनी भी खुजली हो रही हो दोस्तों, आप देखना आपको एक बार में ही लगाते ही आपको आराम मिलेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने दो चम्मच ले लिया है एप्पल साइडर विनेगर। ये आपके फंगल इन्फेक्शन को जड़ से ख़त्म करेगा। और इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना और दोस्तों में शेयर कर देना। तो यहाँ पे आप क्या करना है, दो चम्मच एप्पल साइडर विनेगर हो गया। अब दो चम्मच हम इसमें बराबर क्वांटिटी में हम पानी डाल देंगे। ये सिंपल पानी है, आपको लेना है। पानी डाल करके इसको अच्छे से मिक्स कर दीजिए। अगर आप पानी नहीं डालना चाहते हैं तो इसमें गुलाब जल भी डाल सकते हो, ठीक है ना, जो कि हमारी दांत खाज खुजली को ठंडक देगा और साथ ही साथ खुजली को तो ये तुरंत मिटाएगा। जब दांत हो जाती है, खुजली बहुत ज़्यादा होती है तो खुजली तुरंत मिट जाएगी आपकी। चलिए, तो दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स करिए। अब आपको करना क्या है, एक कॉटन बॉल ले लीजिए या फिर अपने हाथों से आप अपने फंगल इन्फेक्शन पर लगा लीजिए। आपके शरीर में कहीं पर भी, पूरे शरीर में कहीं पर भी आपके दांत खाज खुजली है तो उस जगह पर इस लिक्विड को आप लगा लीजिए। और लगाने के बाद में आपको क्या करना है, इसे छोड़ देना है करीबन आधे घंटे के लिए।
ठीक है ना। आधे घंटे के बाद में आपको नॉर्मल पानी से साफ़ कर लेना है। इस तरीके से आपको सुबह और शाम दोनों टाइम आपको लगाना है और आप देखना दो से तीन बार के प्रयोग से ही आपकी दाद खाज खुजली जड़ से ख़त्म हो जाएगी और इसमें कोई खर्चा भी ज़्यादा नहीं होगा, ठीक है ना। तो इसका आप उपयोग करिए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। ये घरेलू नुस्खा है, आप मुझे कमेंट करके ये मत पूछना कि इसका कोई साइड इफ़ेक्ट है, इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। ये हमारी त्वचा के लिए इस्तेमाल किया जाता है, हमारे बालों में इस्तेमाल किया जाता है, वज़न कम करने में इस्तेमाल किया जाता है, ये बहुत सारी चीज़ों में इस्तेमाल किया जाता है एप्पल साइडर विनेगर, ठीक है ना। तो इसका इस्तेमाल करिए, दो से तीन दिन तक, चार दिन तक इस्तेमाल कर लीजिए, आप देखना आपकी दाद खाज खुजली कैसी भी हो जड़ से ख़त्म, ठीक है ना। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं मिलती हूँ नई वीडियो के साथ, नए नुस्खे के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।